जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवाद किसको बोड़ है और आपब भी मुझञे बोल सकते हैं जब कोई बात विगड़ जाएस जब कोई मुश्किल पड़ जाएस मैं तो आपके साँ हुई आप लोग भी शारोमने प्रिख और यहां को सब्रबाइब और आपका यूद्ष सरुगया और यूद्य john Eh जो हमारे लाइफ में वेलु आड़ वह हम जानते क्या स्राप खिद पर कोशिश कर रहा था कि लेकिन तो सब ठीक है आज कौनently ऑठ न तो चल रहा है हम जानते स्अर पिछले वीडियों में हमने देखा सर साइन सेवन्टिफाइव साइन वन जिरो फाइव और आपने कुछ होमर्ग हमने कर लिए सर इस बार हम क्या करेंगे वो हमें बता हुआ तो क्या सर यह 210 अच्छा सर 210 का तो हमारे पास वाइलू कौन सी कौन सी होती है सर हमें याद कवंस होता है जिरो डिगरी 30 डिगरी 45 60 और 90 और आपने बोला था ऐसा आया तो किनी दो को जोड़ो अगर 210 आता है 105 जब आया था सर तो हमने क्या किया था सिक्स्टी प्लस 45 तो सर 210 60 90 प्लस 60 भी नहीं होता है सर सर नाइटी प्लस 60 कितने होता है सर 150 150 तक ही जाते हैं उसके आगे कैसे जाएंगे 210 नहीं कर सकते सर इसको बताओ सर हमें बताओ सर जल्दी बताओ अरे इसके तुम्हें आया है क्या एक्जाम में आता है आएगा यह आ सकता है उसके जगह पे अच्छा सर तो कहां से करेंगे अब को क्या करना है तोड़ा 10 अखां से हमेशा आपको स्कॐर्स करने विडियो को से असके ऊपर हमकुपने वीडियो बना है से देखने बीच में अगर कोई भी वीडियो उठा एट तो अथी विडियो बंद कर दो आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला तो हम उपर नीचे तो सिक्वेंस में कर देंगे डॉंट वारे तो यहाँ पर 210 यह कितना होता है 90 यहां फिर प्लस 90 कर दो 180 ऊपिर उसमें 90कोड दो 270 एधिसा को दो आपको सबसे पहले आपको साइन डिसाइड करना है यह क्या है साइन मतलब येस आई जी एन येस आई जी एन मतलब चिन डिसाइड प्लस देना है वह कैसी भी सब्सक्राइड है अच्छा से श्कॉड भैश। में यहां पली क्या है सइन ही दिसी मतलब यहाँ पर और कॉस्टिव देखिय। है आंको यहां कि समय होगा है तो सबसे पेले आपको नेगेटिव क्यों दिया क्योंकि यहां पेर साइन है पर यह 210 जो है थर्ड केरण में आता है और थर्ड मैं स्वार थां बरी क्या लिखना है और मलंक्तने साइन आले हुआ बेञबरा, sine of 210 जो है, उसमें कितनी बार, 90 आता है? एक बार 90, दो बार 90, बढबरा, दो सुदस को कितनी बार 90 है, उसमें? 2IT9, कितना हो गया? 180, बढ़रा, 210 में से 180 हटा दो, 210माइनस 180, 210माइनस 180, इतना होता है? 30, बढबा, तो आगे कितना देख दो कि अब यह जो है यह कितना होता है तू तू अन्जीरों मतलब 210 ही होता है इधर की देखू टू इंटू 90 180 प्लस 30 इस इकोल टू टेन मैंने 210 ही इस फॉर्मेट में लिखा है क्यों लिखा है क्यों कि मुझे कौन से अंगल मुझे पता है मुझे 0, 30, 45, 60, 90 यह पांच एंगल ही मुझे स्टैंडर पता है उनमें से ज्यादा तर यूज कों से होंगे यहाँ पे तीन ही जाद रखो 30, 45, 60 यह तीन ही मसे कोई तो यह यहाँ पे आना चाहिए इसलिए मैंने क्या किया उसमें से जितने में 90 थे 210 में कितनी बार 90 आता है आप कर सकते हो 210 डिवाइड बार 90 कर सकते हो तो यहाँ पे क्या आएगा 210 डिवाइड बाइड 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 बार तो यहाँ पे लिखना है तो वो 2 इंटू 90 और ऊपर कितना बचता है तो इंटू 90 और लिखा 180 इदर आ गया 180 तो ऊपर कितना बचा 30 बचा यह टोटल जो है 210 ही आना चाहिए अच्छा समझ लिए आगे बताव से इतना तो समझ लिए ओके सर अब यहाँ पे टामिना लिख हमको याद रघनी है यह हो है कितने आपर अपर स्कांस में चेंज होजबता है और कॉस चेंज चंड में साइन का कॉस का साइन हो सकता है कैसे होता है क्यों होता है कभ होगा वह मैं बताओंगा अभी जाने में रखो टैन का कोट होगा या फिर कोट का टैन होगा सेक का कोशेक होगा या फिर कोशेक का सेक होगा यही होगा यह तीनों में से कोट का साइन कभी नहीं होगा को सकता है को सकता है लेकिन होगा या नहीं यहां पर कैसे करेंगे अब यह नंबर देखेंगे यह वाला अगर यह वाला नंबर अगर यह वाला नंबर यहां पर लिखता हो मैं आपके लिए द्यान में रखो यह किलियर कट द्यान में रखो मुझे इसमें कोई कन्फिशन नहीं चाहिए ठीक है यह वाला नंबर अगर अगर और है तो चेंज करूँ रेशो चेंज करो, अगर एवन है, तो नो चेंज, आई वो क्लियर हो जाए, ये वाला नमबर अगर और है, अभी एवन और क्या होता है सर, अगर जिनको एवन और यहाँ पर पता नहीं है न, बंद कर दो पढ़ाई, बंद कर दो, आप जिस लेवल पर पढ़ रहे हो, वो गल दो से complete division होता है, मतलब जाएसी कि 0, 0 को चोड़, 2, 4, 6, 8, 10, ये वन नमबर है, और मतलब 1, 3, 5, हाँ सर, समझ गये सा, अब समझ गये सा, तो ये 2 क्या है, इवन है, तो इवन है, तो चेंज नहीं करना है कुछ भी, साइन को as it is रखवाए, अच्छा, सर इधर अगर और हो तो क्या होगा, sign as it is रहेगा, और ये वाला जो पार्ट है, इसको गायब कर देना है, प्लस के सामने जो है, उसको ही लिखना है सिर्फ, क्यूंकि ये भूमने वाला पार्ट है, 90 वे वो गायब कर दो, सिर्फ इतना लिखो, अच्छा से, सिर्फ 30 लिखो, और साइन 30 तो हमन हमें याद की रखी, सर, sign का हमें पूरा रो याद है, सर, 0, 0 के बाद होता है, सर, 1 by, 1 by 2, फिर 1 by root 2, root 3 by 2, और नहीं, 1 होता है, तो 0 के बाद 30 आता है, तो 30 का 1 by 2 है, सर, अच्छा, तो इसका final answer आएगा, सर, हमें समझ में आ गया, ये minus आगा जाटी, sign 30 कितना होता है, 1 by 2, ये हो गया, इसका answer, आपको complete पूरा मारग मिलेगा, बरब, सर, थोड़ा, थोड़ा सा मितलब, थोड़ा सा ट्रीकी है, लेकिन simple है, सर, हम क्या करेंगे, वीडियो को repeat देखेंगे, बरब, तो एक, दो, तीन बार जब हम देखेंगे, तो हमारा, आसान हो जाएगा, डोर दो तो मैं यहाँ पर आपको यह भी problem करके दिखाऊंगा, एक हम क्या करते हैं, मैं चाहता हूँ कि, no change वाला भी करना है, तो पहले यह करके देखते हैं, उसमें क्या होता है, cos of क्या है, minus 765 degree है, यह degree लिखा नहीं लिखा, इसके चिंता जादा नहीं करना है, की है, okay sir, sin 765 degree, तो इसमें क्यों अई करना है, लेकिन सबसे पहले sir, यहाँ पर अंदर के, यहाँ पर minus नहीं था, यहाँ पर minus है, तो तब आपको यह formula आदा राची, cos के अंदर अगर minus है, तो वो minus गायब कर सकते हो, और sin के अंदर वाला minus है, उसको बहर लायना है, cos का minus गायब, sin का minus बहर, अच्छा, okay sir, तो cos का minus गायब, directly गायब, हाँ गायब करना है, तो क्या कर सकते हो, directly मैं cos का minus गायब कर देता हूँ, अच्छा sir, हमें समझ गये sir, यहा अब यहां पर वही चीज करेंगे बरबद सबसे पहले क्या देखेंगे इसको हम क्या करेंगे रेश्यों पहले चेंज करेंगे यहां पर क्या है कितनी बार आता है 90 इसक्षफव डिवाइड़ बाइड़ नाइंटी कोड़ों क्या करके दिखा दो आपको यहां पर के लिए जाएंगे जाएंगे मोड पहले क्लियर करता हूं में 765 डिवाइड़ बाइड़ नाइंटी एट पॉइंट फाइव आता है ठीक है एट पॉइंट फाइड़ मतलब नाइंटी से डिवाइड करने के बाद एट पॉइंट फाइड आता है मतलब इसके अंदर आठ बार नाइंटी है कितनी बार नाइंटी है आठ बार तो मैं इसको क्या करूंगा ऐसे लिखूंगा एट इन्टू 90 प्लस अब एट इन्टू 90 कितना आता है 720 लेकिन हमारा क्या है 765 है तो उपर कितना बचा सर्फ 45 बचा तो उपर का 45 में यहां पर लिपता हूं अच्छा कि अच्छा सर्फ वह साइन यहां पर कैसे मास दिया दा है यहां पर नाइंटि है ना तो कर तो नैंटि अच्छा बार नाइंटि एक बार दो बार तीन बार चार बार 5 बार 6 7 हर छार बर रृपिट करता ज्यायां चिंता मतलूं पर पहले होता है चाहरा चुए मोसट क्या होता है तो इसको क्यारा करेंगे हूं 45 डेरेक्ट लिखेंगे और हमें 45 कॉस्ट फोटीफाइब हमें याद है सर क्लिक्राइब में डिरिक्ट भी आ जाता है लेकिन हम याद भी है जो है फॉट्टिफाइब है इस अब यह वाला जो है सेक वाला यह करते हैं इसको मैं आप लिखता हूं अच्छा सब अब यह तो बहुत बड़ा नंबर दिख रहा है लेकिन क्या असान है सब बहुत ही जादा असा है क्या करना आपको अगर मैं करता हूं तो यह पॉइंट में अगर मैं इसको करता हूं यस्टूड़ी 40.6 आता है कितना आता है इसका 3660 डिवाइड बाय अगर आप 90 करते हो तो आता है 40.6 मतलब 40 बार 90 है इसके अंदर बड़ा इतनी बार 40 बार 90 है तो मैं इसे लिख सेकता हूं सेक आफ 40 इंटो 90 कितनी बार 90 है 40 बार अगर 40 बार 90 मतलब 40 इंटो अगर मैं 90 करता हूं तो यह 3600 बन जाता है लेकिन उपर साथ है बरबर 3600 लेकिन उसके उपर कितना बचा उपर 60 बचा बरबर तो वह 60 यहां पर लेकिन और यह कैल्कुलेट करके देखेंगा 3660 आएगा पर ओके सर अब हमें समझ में आ रहा है सब कुछ अब तो सर यहां पर 40 बार 90 है क्या चालीस बार गिंते बैटेंगे सर बिल्कुल ज़रूरत नहीं मैंने पहले बोला चार बार गुमोगे तो वही वापस आओगे तो 40 बार मतलब 4 से डिवाइड होता है चार के, चार के टेबल में कोई भी नंबर हो, तो फिर से गुम के यही आने वाला, बारा बार, चार बार, फिर आट बार, यही आने वाले हो, बारा बार, फिर सोला बार, ऐसे ही 40 बार अगर गुम होगे, तो फिर से 0 पे ही आओगे, तो हम कहाने वाले हैं, अगर चार के है पॉजिटिव है कि सारे के सारे पॉजिटिव तो मैं जे लिखता हूं और यहां पर मैंने बात बुलना बुल गए थे हम लिए आठ कौम सा नमबर है यहां पर कॉस का साइं क्यों नहीं हो रेश्व चेंज नहीं हुआ तो आठ क्यों की इवन नमबर है, इवन कॉंप चेंज नहीं करते हैं, सर वो चेंज वाला है, ले ले क्या, वो भी लेंगे हैं, don't worry, उसके बाद, यह 40 इवन हैं क्योड है, 40 भी इवन ही है सर, यहाँ पे भी no change सर, मतलब सेक का सेक आज़िट रहेगा सर, तो यह गायब कर दो, सिर्फ आगे 60 सेक 60, सर, कैलिकुलेटर में तो सेक 60 नहीं दाल सकते हैं, लेकिन कॉस 60 दाल सकते हैं, और कॉस का उल्टा सेक होता है, सर, कॉस 60 अच्छा, कॉस 60 सर, 1 by root 2 होता है, कॉस 60 कितना होता है, सर, 1 by 2 होता है, कॉस 60 1 by 2 होता है, तो, कॉस का उल्टा सेक होता है, तो 2 by 1, मतलब 2, सेस patents ने चला लेकिन कॉस्सिक्स्टे क्या होता है पहले लेक्चिर से गोप सब समझों ना έकाल सैंसा तो से कॉलकुल तो से कॉछ इने हैं इस को कि नहीं अधे से मतलब सर कैसे निकाल आपने अच्छा सब्सक्राइब और आ दो करना है या फिर आपको बार में राइट डाउन करते हैं या फिर आपको बाहत ही जाब यह तेनों में से एक डिरेक्ली कुश्छन आपको दिख सकता है तो मुझे वह नो चेंज वाला एक लेना है इसलिए मैं इसको थोड़ा यहां पर नंबर में चेंज करता हूं तो यहां पर मैं एक अलग प्रॉब्लिम लेता हूं मान लीजें मैं यहां पे ऐसे लेता हूं मैनस थ्री थर्टी माइनस थ्री तर्टे ठीक है तो इसका क्या आएगा अब सबसे पहले साइन के अंदर माइनस है तो ये फॉर्मिला आपको याद आज़े अंदर माइनस है तो साइन के अंदर माइनस है तो उसको बाहर लिखो पहले वक्त तो अच्छा उसको क्या कि हमने बाहर लिखा। फिर क्या करो केल्क्लोटर में जाओ। और जो साइन है ना। जो 330 है इसको डिवाइड करो 330 डिवाइड बाय 90 इस इकोल डू कितना आता है 3.6 मतलब 3 बार 90 है उसे अच्छा सबूके मतलब हम कैसे लिख सकते हैं इसको 3 इंटो 90 प्लस तीन बार 90 में 270 हो गया लेकिन 330 चाहिए तो उपर कितना बजाती है 330 माइनस 270 60 बचाए अब 60 बचाए अब यह कौन से क्वाडरन में जाता है साइन कौन से क्वाडरन में जाता है तीन बर हाइंट है ना तो यहां से चाहब करना है एक बार,दो बार,पर तीन बार पर उपर इसक श्रन में निगेटीव है निगेटिव हैं यहांपे साइन क्या है जातलु जातलु है साइन बहांपे बाकि सब देना पड़ेगा तो कैसे लिखेंगे आपर निगेट्यूज फिर ये ये क्वाद्रन की वजह से एक निगेट्यव आ गया और ये गाहिब कर देना है थे एंटो नैंटी अब रेश्यो चेंज होगा क्या कि अब यह विद्यान में देना है के रेश्यो चेंज होगा फिर यहाँ पहस हो convention क्योंकि यह odd number है तो sign का positive or negative वो देख लो वो यहां पे लिखो फिर sign का positive होगा क्या नहीं कैसे पता जालेगा क्योंकि तीन जो है यह odd है इसलिए change करना है और आगे का number जो होता है वो हमें directly लिखना हो तो माइनस माइनस यहां पे प्लस हो जाएगा और past 60 की value हमें पता होती है क्या होती है और 60 की value 1 by 2 रहाई हुआ है ओके हैं सबस्क्राइब बहुत अच्छे सब्सक्राइब हम तो समझ लेकिन हमारे लिए कुछ है क्या मैं एक आपको लिए हमर के यहां पर दे रहा हूं ठीक है वह आपको जरूर सॉल करना है सेख आफ आप लिखता हूं सेख ओफ माइनस सिक्सिक्सिक्स जी ठीक है यह वाला आपको जरूर ट्राय करने है और यह कमेंट सेक्षन में आपको बताना है इसका आंसर क्या है ठीक है आपको समझ में आ गया है सब कुछ वीडियो एक बार दो बार फ्रीलिया अपके लिए और यह वीडियो आपको शेर करना है आपके दोस्तों को बोलना है जितने भी आपके कॉंटेक्ट में जिनको जरूरी होगा उन सब के साथ श्यर केजिए और वीडियो को लाइक भी करना है और चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटटफट कर लेजिए ठीक है और करते और फिर अगला सब्सक्राइब